Hey guys, welcome back to the new video. तो आज भी मेरे पास बहुत सारी यूट्यूब कम्युनिटी की इंटरेस्टिंग news है यार, वीडियो को अंत तक देखते रहना। तो बढ़ते हैं पहले news की तरफ बात कर लेते हैं Elvish Yadav versus Ajju 0008 के बारे में। अब जैसे कि भाई आप लोग को पता ही है कि अभी कुछ टाइम से यार Elvish Yadav and Ajju 0008 के बीच में क्या कुछ सीन वगैरह भाई हो गया है। बेसिकली होता क्या है कि elvish yadav के जो फैंस हैं वो अभी के टाइम पे भाई Ajju 0008 को काफी ज्यादा हेट दे रहे थे, ये कह के कि भाई जब elvish yadav अरेस्ट हुआ तो तुम उसके बारे में कोई भी स्टोरी वगैरह नहीं डाले, तुम्हारे अंदर घमंड आ गया है इस टाइप से, एंड क्या तुम दोनों लोग की यार दोस्ती वगैरह टूट गई। तो Ajju 0008 को इस रीजन की वजह से यार elvish yadav के फैन के साइड से बहुत ज्यादा हेट मिल रहा था। एंड उन्होंने तो अभी कुछ दिन पहले यार ये चीज रिवील भी करी थी कि वो बहुत जल्दी एक वीडियो के अंदर ये सारी चीज का रिप्लाई करेंगे कि वो भाई elvish yadav को सपोर्ट क्यों नहीं करे। तो बेसिकली हुआ क्या कि कल यार फरीदाबाद रॉकर्स के चैनल पे Ajju 0008 का एक पॉडकास्ट आउट हुआ, जिस पॉडकास्ट में उन्होंने भाई इनडायरेक्टली elvish yadav को रिप्लाई किया है। वो क्या कुछ कहते हैं देखिए आप लोग।
और भाई बट वो ये ना कि अगर आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हो और आप बदले में आपको वो बहुत सी चीज़ें नहीं मिल रही है तो फिर वो चीज़ ऐसा लग जाता है कि ठीक है, बुरा लगता है यार, क्योंकि क्यों नहीं लगेगा भैया अगर आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हो और आपको बहुत सारी चीज़ें आपके सामने छोड़ो नहीं चीज़ें तो।
न- ना मिले तो फिर बुरा लगता है, बुरा लगता है। और भाई मैं एक चीज़ बताता हूँ वैसे कि मेरे हिसाब से दोस्ती का जो इम्तिहान है, उसका जो एग्जाम होता है दोस्ती का कि अब नंबर दिए जाएंगे, वो असली दोस्ती का ना जब पता लगता है जब दोस्त से लड़ाई हो जाए भाई। कभी लाइफ में दोस्त से लड़ाई हो जाए तो वहाँ दोस्त का इम्तिहान पता चल- लगता है कि सामने वाला दोस्त कितना नीचे गिर जाए, कि जगह जगह उसकी मतलब चुगली करनी शुरू कर दे या उसकी बुराई करे। वो देखो वो कितने दिन में अगर वो कर रहा है तो भाई फिर वो दोस्त ना, वो कभी तो दोस्त नहीं है।
भाई मैं आपको बताता हूँ, चुगली कोई नहीं करता, कुछ नहीं करता, बट दिमाग में वो चीज़ आती है कि तेरे साथ गलत क्यों हुआ,
जी। जी। हाँ।
आती है दिमाग में आपकी चीज़ें।
हम्म, कि तेरे साथ,
यार अगर मैं आप मेरे साथ पूरे रात दिन खुश के बैठ रहे हो, खुल के बैठ रहे हो और हर चीज़ कर रहे हो, और एकदम से मैं ऐसी चीज़ कर दूं कि जो आपको पसंद आए,
हाँ मतलब मेरी सोच तो अलग,
एकदम सोचता अलग हो जावे और उम्मीद ना थी आपको मुझसे कि यार अज्जू से तो ये उम्मीद नहीं थी मुझे, बिल्कुल भी बुरा लगे, बट वो टाइम के साथ सही होनी चाहिए और ख़राब होनी चाहिए, बट वो सही नहीं होती।
हम्म। हाँ फिर बुरा, बहुत ल- बड़े लेवल पे बुरा लगेगा। हम्म। सही होनी चाहिए।
तो वो लगता है कि इंसान के कि चल ठीक है, जहाँ तक था जैसे था दोस्ती थी ठीक थी, अब नहीं है तो कोई बात नहीं भाई, आगे बढ़ो। और यार देखो कोई किसी का कुछ नहीं खाता, कोई किसी को लेके नहीं जाता, सब वाली बात है, प्यार प्रीत वाली चीज़ है भाई।
हम्म।
कोई किसी के साथ जबरदस्ती नहीं बैठ सकता, कोई किसी को जबरदस्ती बैठा नहीं सकता, ठीक है।
बिठा नहीं सकता भाई।
अगर आपके अंदर प्यार है, दोस्ती है तो आप बैठ रहे हो, नहीं है तो नहीं बैठ रहे हो।
बाकी आप लोग क्या कुछ सोचते हो यार Ajju 0008 के इस रिप्लाई के ऊपर यार जो उन्होंने elvish yadav को इनडायरेक्टली किया है, आप लोग अपने ओपिनियंस को भाई मुझे आप लोग कमेंट्स में जरूर बता देना। अब अगर elvish yadav के रिलेटेड बात चली रही है तो आप लोग को यार पता है, मैंने आप लोग को पिछले वाली वीडियो में यार बताया है कि elvish yadav एंड Manisha Rani के बीच में भाई क्या कुछ पॉइंट है भाई कंट्रोवर्सी वगैरह हो गई है। बेसिकली यार जब आप लोग को पता होगा कि जब यार elvish yadav एंड मैक्सटन के बीच में एक कंट्रोवर्सी हो गई थी और ऑल्सो यार elvish yadav ने मार दिया था मैक्सटन को, तो उसके बाद में यार जो मनीषा रानी है उन्होंने भाई Instagram से elvish yadav को अनफॉलो कर दिया था। उसके थोड़े दिन बाद में elvish yadav ने भी भाई मनीषा रानी को अनफॉलो कर दिया था। एंड मैंने आपको कल वाली news वीडियो में बताया था कि भाई elvish yadav का एक इंटरव्यू आया है एक चैनल के ऊपर में, जहां पर यार वो रिएक्ट किए इसी कंट्रोवर्सी के ऊपर जो कि यार उनकी मनीषा रानी के साथ में हो गई है। एंड elvish yadav इस मैटर के ऊपर यही रिप्लाई करते हैं उस इंटरव्यू में कि भाई मनीषा रानी ने ये जो अनफॉलो वगैरह वाली चीज करी है ये काफी ज्यादा चाइल्डिश लगती है, एंड ऑल्सो अगर उसको मुझसे कोई प्रॉब्लम ही थी तो आके मुझसे पूछ लेती या फिर मुझे बता देती तो ज्यादा से ज्यादा अच्छा रहता। एंड मनीषा रानी ने ये जो चीज किया है वो बहुत ज्यादा चाइल्डिश है। तो अभी यार इसी चीज के ऊपर यार मनीषा रानी का भी रिप्लाई आ गया है। उन्होंने अपने Instagram पे एक स्टोरी को अपलोड किया जिसमें वो कहते हैं अनफॉलो का रीजन जानना था ना, कल 12 बजे व्लॉग आ रहा है मेरे चैनल पे, सिर्फ सच बोलूंगी, हैशटैग स्टे ट्यून्ड। तो यार भाई आज यार मनीषा रानी उसी मैटर के ऊपर यार रिप्लाई करने वाली है कि भाई उन्होंने elvish yadav को यार Instagram से अनफॉलो क्यों किया था। एंड जब भी यार वो बता देंगे तो मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में भाई कवर करके बता दूंगा। आप लोग क्या कुछ सोचते हो भाई इस काइंड ऑफ कंट्रोवर्सी के ऊपर, मुझे अपने ओपिनियंस को कमेंट्स में जरूर बताना। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट news की तरफ और बात लेते हैं thugesh vs rajat dalal की कंट्रोवर्सी के बारे में। भाई आप लोग को मैंने पिछली वाली वीडियोस में यार ऑलरेडी कवर करके बताया हुआ है कि रजत दलाल एंड थगेश के बीच में भाई क्या कुछ कंट्रोवर्सी अभी के टाइम पे हो चुकी है। तो अभी यार थगेश ने यार रजत दलाल को भाई दोबारा से पोक किया अपने Instagram पे एक पोस्ट करके। बेसिकली हुआ क्या कि उन्होंने भाई कल ये वाला एक पोस्ट किया, आप लोग देख पा रहे जिसके कैप्शन में वो लिखते हैं fear is reaction, courage is a decision. And अगर आप लोग इस वाले पोस्ट का कमेंट्स देखोगे तो आप लोग को यही देखने को मिलेगा कि काफी सारे लोग यार यही कमेंट कर रहे हैं कि थगेश ने भाई दोबारा से रोस्ट कर दिया रजत दलाल को काफी बुरी तरीके से। आप लोग क्या कुछ सोचते हो भाई इनके कंट्रोवर्सी के बारे में, मुझे अपने ओपिनियंस को कमेंट्स में जरूर बताना। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट news की तरफ और बात लेते हैं अभी एंड न्यू के बारे में। तो मैंने आप लोग को अभी यार कुछ पहली वाली वीडियोस में यार बताया हुआ था कि अभी के टाइम पर काफी ज्यादा यूट्यूबर्स के नाम से स्कैम किए जा रहे हैं। जितने भी यार पॉपुलर पॉपुलर यूट्यूबर्स हैं उनकी यार फोटोज वगैरह का यूज करके उनकी एआई वीडियोस वगैरह को बना के जो यार स्कैम ब्रांड्स वगैरह हैं, स्कैम कंपनीज वगैरह हैं, वो भाई स्कैम प्रमोट कर रही हैं एंड ऑल्सो उनके नाम पे भाई फ्रॉड चल रहा है। तो भाई रिसेंट डेज में यार अभी एंड न्यू के भी साथ में ये वाला फ्रॉड हुआ था, उनके नाम पे भाई काफी ज्यादा स्कैम्स किए जा रहे हैं। तो उन्होंने इसके बारे में बात किया एंड उन्होंने उसी स्कैम का स्क्रीनशॉट लेके यार शेयर किया अपने Instagram की स्टोरी पे, जहां पर वो कहते हैं too many pages using our video, all of them have blocked us, it is a scam, do not fall for it. इसके बाद में उन्होंने एक और भी यार Instagram पे स्टोरी अपलोड करी जिसमें वो कहते हैं we do not operate any Telegram channel to give stock tips, please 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 use your logic before spending money, why will I run a community but not advertise it on my own page, it is a scam, do not fall for it and pay someone money. बाकी आप लोग क्या कुछ सोचते हैं स्कैम के बारे में, मुझे अपने ओपिनियंस को कमेंट्स में जरूर बताना। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट news की तरफ और बात कर लेते हैं कल के आरसीबी वर्सेस केकेआर के ipl मैच के बारे में। भाई अगर आप लोगों ने देखा है कल का केकेआर एंड आरसीबी के ipl मैच, तो आप लोगों को भाई पता होगा कि भाई आरसीबी जो है वो दोबारा से भाई हार गई। एंड कल वाले मैच में यार आरसीबी में यार virat kohli तो बहुत बढ़िया यार खेले थे, उनकी इनिंग काफी बढ़िया थी, बट यार अदर प्लेयर्स जो हैं वो इतना ज्यादा यार कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए, इसकी वजह से यार केकेआर जो है वो इजीली उस मैच को जीत गई। बट यार होता क्या है कि आप लोग को पता होगा यार कि virat kohli एंड केकेआर के जो मेंटोर है भाई गौतम गंभीर, उनके बीच में भाई पास टाइम से ही काफी ज्यादा राइवलरी चलती हुई आ रही थी। एंड काफी सारे लोग भाई एक्सपेक्ट कर रहे थे कि केकेआर वर्सेस आरसीबी के ipl मैच में हमें भाई कुछ ना कुछ लफड़ा, कुछ ना कुछ भाई कलेश तो देखने को मिलेगा ही। बट भाई उस मैच में कुछ ऐसी अनएक्सपेक्टेड चीज हो गई जिसके बारे में भाई किसी ने भी एक्सपेक्ट किया ही नहीं था। वो था भाई virat kohli एंड gautam gambhir का भाई हग। यस भाई लिटरली कल वाले मैच में यार virat kohli एंड केकेआर के भाई मेंटोर गौतम गंभीर ने हग कर लिया एक दूसरे को। एंड लोग भाई देख के उनका यही रिएक्शन था कि भाई क्या यार कलेश होने वाला था, वो भी भाई रुकवा दिया विराट भाई ने। आप लोग क्या कुछ सोचते हो यार इसके बारे में, मुझे अपने ओपिनियंस को कमेंट्स में जरूर बताना। ऑल्सो आप लोगों ने यार इस चीज को काफी ज्यादा नोटिस किया होगा कि भाई आरसीबी में virat kohli जो है वो मोस्ट ऑफ the time भाई परफॉर्म करते हैं, बट यार उनकी जो टीम है वो कभी भी जीत नहीं पाती ड्यू टू भाई बैड लक की वजह से या फिर कुछ भी बोल लो। तो इस चीज के ऊपर यार के आर के रिएक्ट करते हैं। उन्होंने एक ट्वीट किया virat kohli के लिए एंड वो कहते हैं, dear Virat Kohli, you are playing IPL for so many years now and your team has not won even one title. At least you drop yourself from the team for one year and see if RCB wins the title, because you should trust me that it's not your luck to win the title. बाकी आप लोग क्या कुछ सोचते हो यार के आर के के ट्वीट के ऊपर कि क्या भाई virat kohli को यार टीम को छोड़ देना चाहिए एंड तब जीत जाएगी आरसीबी? आप लोग क्या कुछ सोचते हो कमेंट्स में जरूर बताना। अब अगर ipl के रिलेटेड बात चल रही है तो बात कर लेते हैं भाई हार्दिक पांड्या के बारे में। आप लोगों ने देखा होगा कि भाई हार्दिक पांड्या को यार रिसेंट टाइम्स में बहुत ज्यादा हेट मिल रहा है मुंबई की, जब से यार उनको कैप्टनसी मिल गई है तब से। तो इसी चीज के ऊपर यार सोनू सूद रिएक्ट करते हैं। उन्होंने अपने Instagram पर एक स्टोरी को अपलोड किया जिसमें कहते हैं, we should respect our players, players who made us proud, player who made our country proud. One day you cheer for them, next day you boo them. It's not they, it's you who fail. I love cricket, I love every cricketer who represents my country. Doesn't matter which franchise he plays for, doesn't matter whether he plays as a captain or he is the 15th man in a team. They are our heroes. बाकी आप लोग क्या कुछ सोचते हो यार सोनू सूद के इस कमेंट के ऊपर, मुझे अपने ओपिनियंस को कमेंट्स में जरूर बताना। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट news की तरफ और बात कर लेते हैं fukrainsaan के बारे में। तो भाई fukrainsaan यार रिएक्ट करते हैं वड़ा पाव गर्ल के ऊपर। तो अगर अभी के टाइम पे अगर आप लोग यार Instagram पे रील्स ऑल्सो यार शॉर्ट्स वगैरह काफी ज्यादा देख रहे हो तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि अभी के टाइम पे भाई वड़ा पाव वाली वीडियोस, वड़ा पाव के स्ट्रीट फूड वाली वीडियोस, खास करके यार ये गर्ल वाली वीडियोस काफी ज्यादा यार आ रही हैं, जिसमें भाई लोग जो है वो वड़ा पाव भाई बेच रहे हैं। तो इसी चीज के ऊपर यार fukrainsaan रिएक्ट करते हैं। वो कहते हैं Instagram रील्स पर ये इतने सारे वड़ा पाव वेंडर्स एक साथ क्यों आने लगे? बाकी क्या आप लोग के भी साथ यार ये वाली बीमारी हो रही है? मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट news की तरफ और बात कर लेते हैं क्रेजी दीप के बारे में। तो भाई क्रेजी दीप रिएक्ट करते हैं रजत दलाल के ऊपर। आप लोग को भाई पता होगा रजत दलाल को काफी सारे लोग यार ट्रोल भी करते हैं, ऑल्सो उनके काफी सारे फैंस भी हैं। तो अभी रिसेंट टाइम्स में यार सम्राट भाई ने ये ट्वीट किया था जो कि मैंने आपको दिखाया था, जिसमें भाई वो कह रहे थे कि भाई ये जो रजत दलाल है वो सिर्फ इंटरनेट का गैंगस्टर है, रियल लाइफ में इसकी हवा टाइट हो जाती है। तो इस वाले ट्वीट को शेयर करते हुए क्रेजी दीप ने एक ट्वीट किया। वो कहते हैं रजत दलाल पालतू कुत्तों जैसा है, बेल्ट और घर पर भौंक सकता है, जैसे ही मालिक पट्टा खोलता है बैठ जाता है भाईचारा भाईचारा भाव भाव करके। आप लोग क्या कुछ सोचते हैं यार क्रेजी दीप के इस रिप्लाई के ऊपर, मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलो यार गाइस, बस अभी के लिए इतनी news थी, आगे जो भी news मिलेगी यार मैं आप लोग नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। एंड हर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना भाई मत भूलना, एक सेकंड लगता है कर लो सब्सक्राइब। एंड यहाँ पर मैं आप लोग को डेली यूट्यूब कम्युनिटी के रिलेटेड इंटरेस्टिंग news भाई सबसे पहले देता रहता हूँ। ऑल्सो अगर आप लोग मुझे कोई news सबमिट करना चाहते हो यार तो news सबमिशन की लिंक जो है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप लोग वहां पर जाकर मुझे कोई news सबमिट करोगे तो डेफिनेटली यार गाइस मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में डिस्क्रिप्शन में क्रेडिट दूंगा। एंड मैं मिलता हूँ आप लोग को नेक्स्ट वाली वीडियो में। Peace out.